झनक क्यों पहुंची मीडिया के साथ अर्शी अनिरुद्ध की शादी में, क्यों रुकवाई शादी? तो दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं कि अब शादी होने वाली है अनिरुद्ध और अर्शी की। जी हाँ, हम जानते हैं कि कैसे सृष्टि ने प्लान बनाया है और बोस परिवार भी उनका साथ दे रहे हैं ताकि अर्शी और अनिरुद्ध की शादी हो उस ही मंदिर में जहाँ पर झनक और अर्शी की शादी हुई थी। जी हाँ, सृष्टि कुछ भी कर सकती है झनक को हर्ट करने के लिए, ये तो हम जानते ही है। लेकिन अब ऐसी एक बात झनक को पता चल जाती है जिसके बाद अब झनक भी मीडिया को लेकर पहुंच जाती है अर्शी अनिरुद्ध की शादी में। जी हाँ, हम जानते हैं झनक तो चाहती है कि अनिरुद्ध और अर्शी की शादी हो, लेकिन आखिर ऐसा क्या पता चला है जिसके बाद वो मीडिया को लेकर पहुंच गई है उसी मंदिर में, तो ये हम जानेंगे। बस तब तक आपको हमारे साथ जुड़े रहना है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है, इस बेल आइकन को भी दबाना है ताकि हर नई अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो दोस्तों, अब झनक जान चुकी है कि कैसे सृष्टि ने साथ दिया था तेजस का। जी हाँ, अब ये बात तो सबको ही पता चल गई है। अनिरुद्ध ने भी सबके सामने बोला है कि कैसे सृष्टि ने मदद की थी तेजस की किडनैप करवाने के लिए झनक को। जी हाँ, झनक को किडनैप करवाने के पीछे सृष्टि का ही हाथ था और तेजस की मदद करने के बाद अब झनक को ये भी पता चल गया है कि जैसे अनिरुद्ध ने शादी रुकवाई थी, अब उसी के साथ अब तेजस बन गया है अनिरुद्ध के जान का दुश्मन। और इन सब के लिए अगर कोई रिस्पॉन्सिबल है तो वो है सृष्टि। जी हाँ दोस्तों, इसीलिए अब झनक पहुंच चुकी है मीडिया को लेकर शादी के मंडप में और सृष्टि की ये बात पूरे दुनिया तक पहुंचाना चाहती है कि कैसे अपने ही दामाद के जान की दुश्मन बनी है सृष्टि। जी हाँ, तेजस का साथ देकर सृष्टि ने ठीक नहीं किया है और इन सब के बाद जैसा कि वो चाहती थी कि झनक बद, बदनाम हो जाए और इसी के साथ झनक बर्बाद भी हो जाए, लेकिन हुआ ये है कि अब अनिरुद्ध के जान पर आ पड़ी है और झनक कुछ भी कर सकती है अगर बात है उसके सरजी की। और वो तो चाहती है कि दोनों की शादी काफ़ी अच्छे से हो, लेकिन तेजस का साया अब अनिरुद्ध पर नहीं पड़ने देने वाली है झनक। इसीलिए अब सृष्टि की पोल खोल दी है सारे मीडिया के सामने और अब ये बात जग जाहिर हो गई है कि कैसे सृष्टि ने ये सारा खेल रचा था और तेजस की मदद की थी। तो दोस्तों, इसके बाद हम देखते हैं कि शायद अब बोस परिवार का भी मन बदलेगा या नहीं, आखिर वो भी जान पाएंगे कि सृष्टि नहीं चाहती है कि अनिरुद्ध भी खुश रहे। तो हम आगे आगे देखेंगे और क्या-क्या होने वाला है, लेकिन तब तक आप हमारे साथ बने रहिए हमारे इसी यूट्यूब चैनल पर। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए, इस वीडियो को भी लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।